हेलो दोस्तों, डेयरी प्रॉब्लम सॉल्यूशन चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि पशुओं को जो गोहे का बन पड़ जाता है तो हम कौन से जो इंजेक्शन लगा सकते हैं, और यदि हमें पता चल जाए कि हमारे पशु को जो गोहे का बन पड़ने वाला है तो हम कौन सी जो मेडिसिन लगा सकते हैं, तो इसके बारे में आज हम पूरी डिटेल में बात करेंगे। तो दोस्तों, पहला जो इंजेक्शन है वो है एंटासेफ सेफ्ट्रियाक्सोन चार ग्राम, और दूसरा जो इंजेक्शन है वो रोमेरिक का, जो कि वेरबेक कंपनी का एक बी कम्प्लेक्स का बहुत ही बढ़िया इंजेक्शन है। तीसरा जो इंजेक्शन है दोस्तों मेलोनेक्स। तो दोस्तों, इन सभी इंजेक्शनों का क्या काम है और इनको जो कैसे यूज करना है और इनकी जो डोज क्या है, मैं आपको प्रॉपर जानकारी दे, देने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों, पूरी जानकारी के लिए पूरी वीडियो ज़रूर देखें, और जिन किसान वीरों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि जो हमारी लेटेस्ट से लेटेस्ट वीडियो है वो आप तक पहुंच सके और आपका पूरे का पूरा फ़ायदा हो सके। तो दोस्तों, जो गोहे का बन होता है, इसके पहले हम लक्षणों की बात करेंगे। क्या होता है कि कई बार आपका पशु बहुत ही ज़्यादा उसको डायरिया हो जाता है, दस्त लग जाते हैं, और कई बार आपका पशु है जब बहुत ही ज़्यादा खुश्क गोहा करने लग जाता है। तो दोस्तों, ये भी एक निशानी है कि आपके पशु को जो गोहे के बन की प्रॉब्लम हो सकती है। कई बार क्या होता है कि आपका पशु का टेम्परेचर डाउन हो जाता है और वह खाना पीना छोड़ देता है और धीरे धीरे उसको जो गोहे के बन की समस्या हो सकती है। तो दोस्तों, कई बार आप मौसम के अनुसार हरा चारा वगैरह चाहे तूड़ी वगैरह बदलते हैं, चेंज करते हैं, तो उसकी वजह से भी आपके पशु के पेट में इन्फेक्शन हो जाती है और उसको जो गोहे के बन की प्रॉब्लम हो सकती है। तो दोस्तों, यदि इसका सही समय पर हमें पता चल जाए तो ये जो इंजेक्शन मैं आपको बता रहा हूँ, तो मुझे उम्मीद है कि आपका बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो जाएगा और आपके पशु को जो गोहे के बन पड़ने की समस्या है वो नहीं होगी। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको कुछ इंजेक्शन बता रहा हूँ। यदि आप थोड़ी बहुत ही समस्या होगी, आपके पशु को गोहे का बन जो पड़ना शुरू होगा, तो इन इंजेक्शनों से आपके पशु को गोहे का जो बन गोहे का जो बन है वो <clears throat> नहीं पड़ेगा और आपका पशु है जो ठीक हो जाएगा। जो उसने जुगाली छोड़ी है वह जुगाली करने लग जाएगा। और कई बार आपके पशु को गोहे का बन पड़ने से पहले आपके पशु में पेट में बहुत ही ज़्यादा दर्द होता है और आप उसको नॉर्मल दर्द मानकर कोई इंजेक्शन वगैरह लगा देते हैं, लेकिन दूसरे तीसरे दिन आपको पता चलता है कि आपके पशु को गोहे का बंद पड़ गया। क्योंकि पहले आप सोचते हैं कि हमारे पशु ने हरा चारा फीड वगैरह तो खाया नहीं तो गोहा कहाँ से करेगा। तो दोस्तों, ऐसी कोई बात नहीं होती। यदि आपका पशु पाँच छः दिन ना खाए तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, गोहा वो पर यदि उसको गोहे के बंद की पेट की कोई प्रॉब्लम नहीं तो फिर भी वो सही तरीके से सही रूप में गोहा करता रहेगा।
और यदि आपके पशु को बन की प्रॉब्लम होगी तभी आपका पशु है जो उसको गोहा नहीं आएगा। तो दोस्तों गोहे के गोहे के बन में बहुत तरह की मेडिसिन दी जाती है। तो दोस्तों मैं जो पहली ये वीडियो बना रहा हूँ, मैं गोहे के बन में सिर्फ इंजेक्शन की वीडियो बना रहा हूँ। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको जो क्या लिवर टॉनिक और क्या पाउडर वगैरह हम अपने पशु को साथ में दे सकते हैं और क्या ड्रिप लगा सकते हैं और कौन सी ड्रिप कितनी लगानी है, कितने दिन लगानी है, वो मैं आपको सब कुछ डिटेल में बताऊंगा। तो दोस्तों पहले ये ये वीडियो है, इसमें सिर्फ हम इंजेक्शनों की बात करेंगे। तो वीडियो क्या होता है कि बहुत ज़्यादा लंबी बन जाती है, इसलिए यदि आपके पशु को गोहे के बन के प्रॉब्लम आपको लगता है कि हमारे पशु को गोहे का बन पड़ने वाला, उसने खाना पीना छोड़ दिया है, तो दोस्तों ये जो इंजेक्शन है मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये यदि ये इस्तेमाल करोगे तो आपके पशु को बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो ये देखिए दोस्तों सामने जो इंजेक्शन है एंटासेफ फोर। तो दोस्तों इसमें जो साल्ट है सेफ्ट्रियाक्सोन इंजेक्शन साल्ट है इसमें। तो ये चार ग्राम का इंजेक्शन है, चार ग्राम का यानी कि टीका है। इसमें जो प्लेन सेफ्ट्रियाक्सोन साल्ट है, वैसे तो इसमें प्लस सल्बैक्टम भी आते हैं, एंटासेफ प्लस आता है। तो दोस्तों हम बात करेंगे सेफ्ट्रियाक्सोन प्लेन के बारे में। तो दोस्तों यदि आपके पशु को लगता है कि आपने पशु ने खाया पिया नहीं है हमारे पशु ने, और उसको जो बुखार भी नहीं है और वो जगाली अच्छी तरह से नहीं करता, और आ क्या है कि आपका पशु का गोहा है जो बहुत सख्त हो गया है, वो लेडे के रूप में जो गोल गोल लड्डू के रूप में करता है। कई बार आपके पशु को मोक बहुत ज़्यादा लग जाती है, डायरिया बहुत लग जाता है, और बाद में जो दूसरे तीसरे दिन आपके पशु को जो बन की समस्या हो जाती है। तो दोस्तों क्या होता है, पेट में नुक्स पड़ जाने से आपके पशु की जो अंतड़ियाँ हैं उनमें बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन हो जाती है, सोजिश हो जाती है। तो उसकी वजह से गोहे वाली पाइप से जो एक पेट से दूसरे पेट में गोहा जाता है तो वो आना बंद हो जाता है, और आपके पशु को जो इन्फेक्शन की वजह से अंदर जो अंतड़ियों में इन्फेक्शन हो जाती है उसकी वजह से आपके पशु को जो गोहा आना बंद हो जाता है और वो रुक जाता है। तो दोस्तों जो शुरुआती कंडीशन है, यदि उसमें हम ये चार ग्राम का एंटासेफ इंजेक्शन यूज करोगे तो आपके पशु को बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। क्रिटिकल में कंडीशन में तो हम एक्सटर्नल वगैरह भी यूज कर सकते हैं, लेकिन शुरुआती दौर पर ये इंजेक्शन आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करेगा आपके पशु की जो अंतड़ियों की इन्फेक्शन को दूर करने के लिए। तो दूसरा दोस्तों जो इंजेक्शन है रिमेरिक, जो कि बी कम्प्लेक्स का एक बहुत ही बढ़िया इंजेक्शन है। तो दोस्तों वेरबेक कंपनी का ये एक इंजेक्शन बढ़िया है और इसमें साइनोकोबालामिन, निकोमाडाइड, बहुत सारे ऐसे पेट के पेट के आपके र्यूमन की सेटिंग के लिए इसमें साल्ट डाले हुए हैं। आपके पशु को बन की वजह से क्या होता है, आपके पशु की जो पाचन शक्ति है जो ख़राब होती है, तो पाचन शक्ति ख़राब होने की वजह से आपके पशु को जो गोहे का बन है वो पड़ जाता है। और यदि आपके पशु गोहे का बन पड़ गया तो खाना पीना छोड़ देता है और हाजमा उसका ख़राब हो जाता है। उसके क्या होता है कि दूसरा आपके पशु का जो एनर्जी लेवल डाउन होता जाता है और आपका पशु बहुत ही ज़्यादा सुस्त पड़ जाता है और कई बार आपका पशु बैठ जाता है। और यदि सही समय पर हम गोहे के बन का इलाज नहीं करते तो इन्फेक्शन की वजह से, खाना पीना छोड़ जाने की वजह से, एनर्जी लेवल डाउन होने की वजह से आपके पशु की जो मृत्यु है वो हो जाती है। तो दोस्तों, यदि आपको लगे कि आपके पशु को जो गोहे का बन पड़ गया है, उसकी ये शुरुआती किस्म है, गोहे के बन की ये शुरुआती बीमारी है, तो आप ये इंजेक्शन पंद्रह एम एल बड़े पशु को एंटीबायोटिक जो एंटासेफ इंजेक्शन चार ग्राम का है उसके साथ लगा सकते हैं। दोस्तों, इसमें बी कम्प्लेक्स और अमीनो एसिड है जो डाला हुआ है, तीस एम एल में ये इंजेक्शन आता है, आप पंद्रह पंद्रह एम एल दो दिन लगा सकते हैं। तो दोस्तों, इससे क्या होगा कि आपके पशु को एक तो जो एनर्जी लेवल उसको उसका जो ठीक हो जाएगा, उसको जो बहुत ही ज़्यादा ताकत प्रदान करेगा और आपके पशु का जो पाचन शक्ति है ख़राब हो गई है वो उस, इसको ये इंजेक्शन है जो रुमेरिक वो ठीक करेगा। तो दोस्तों, ये इंजेक्शन I am और आई वी दोनों रूट लग जाता है। तो दोस्तों, जो एंटासेफ इंजेक्शन है वो भी आप I am और आई वी लगा सकते हैं। ये इंजेक्शन भी आप रुमेरिक भी I am और आई वी लगा सकते हैं, यानी कि आप इसको मांसपेशियों में डूंगा भी I am intramuscular लगा सकते हैं और आई वी यानी कि इंट्रावीनस आप इसको नाड़ी में भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों, ये इंजेक्शन दोनों आप अलग-अलग करके एन एस ड्रिप में भी लगा सकते हैं। और ये तो दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में मैं सभी ड्रिप के बारे में बताऊंगा कि कौन सी ड्रिप हम और कौन सा इंजेक्शन लगा सकते हैं। तो पशु की ये पाचन शक्ति शक्ति और सही करने और भूख बढ़ाने में और हाजमा सही करने में और एनर्जी लेवल ताकत प्रदान करने के लिए ये एक बहुत ही बढ़िया इंजेक्शन है। तो दोस्तों, ये इंजेक्शन जो सामने आप देख रहे हैं इसका नाम है मेलोनेक्स इंटास कंपनी का। ये भी एक बहुत ही बढ़िया इंजेक्शन है और ये तीस एम एल और सौ एम एल की पैकिंग में आता है। और आप इसको I am, I we और एस सी तीनों ही रूट यूज कर सकते हैं, यानी कि आप इसको I am intramuscular भी लगा सकते हैं और आप इसको आई वी नाड़ी में भी लगा सकते हैं और एस सी यानी कि सबकट आप इसको चमड़ी में भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों, इसकी डोज जो बड़े पशु को हो पंद्रह से बीस एम एल हम लगा सकते हैं। क्या होता है कि आपके पशु की अंतड़ियों के इन्फेक्शन होने की वजह से उसमें बहुत ज़्यादा सोजिश आ जाती है। कई बार आपका पशु है जो पेट दर्द भी उसको होने लग जाता है। तो दोस्तों, ये इंजेक्शन उस कंडीशन को सही करेगा।
और आपके पशु के अं-, अंदर जो अंतड़ियों में कहीं पर भी सोजिश है उसको जो ठीक करने में मदद करेगा। तो दोस्तों क्या होता है कि यदि आपके पशु को बंद पड़ना होता है तो उसको जब पेट है उसमें दर्द होना शुरू हो जाता है, उसके जो अंतड़ियों में इन्फेक्शन हो जाती है और उसका जो पाचन शक्ति खराब हो जाती है, वो तीनों ही कारण होते हैं। तो दोस्तों ये तीनों ही इंजेक्शन है, ये उसके जो पेट दर्द को और सोजिश को सही करेगा। मेलोनेक्स जो रुमेरिक है उसकी पाचन शक्ति को सही करेगा और जो एंटीबायोटिक है एंटासेफ है वो उसकी जो पेट की जो अंतड़ियों की इन्फेक्शन है उसको जो ठीक करने में मदद करेगा। तो दोस्तों ये गोहे का बनना है आपके पशु को कई कारणों से हो सकता है, जैसे आपके पशु ने कोई गीला हरा चारा खा लिया, चाहे कीटनाशक कोई हरा चारा खा लिया, चाहे कोई गंद वगैरह खा लिया, चाहे कई बार आप फीड वगैरह बहुत गीली करके डाल देते हैं, उसकी वजह से आपके पशु की चाहे मिट्टी वाला हरा चारा खा लिया, मिट्टी वाली फीड खा ली, बहुत ज़्यादा कई बार फीड खा लेता है जानवर, उसके बाद जब पानी पी लेता है तब आपके पशु को जो ये पेट के बन की जो समस्या हो जाती है। कई बार हरा चारा वगैरह हम चेंज करते हैं, तूड़ी वगैरह चेंज करते हैं मौसम के अनुसार अनुसार भी आपके पशु को जो पेट की समस्या बन की समस्या हो सकती है। तो दोस्तों यदि आपके पशु को कोई ऐसी प्रॉब्लम है तो आप इस इंजेक्शन को यूज कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो दोस्तों यदि आपको वीडियो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करना मत भूलिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।